गठिया यानी rheumatoid arthritis या किसी भी अन्य प्रकार की इंफ्लामेटरी arthritis के अंदर जब भी मरीज डॉक्टर्स के पास जाते हैं तो अक्सर डॉक्टर्स उनको एलोपैथिक दवाइयां लिख के देते हैं। इन दवाइयों का पर्पस मरीज के जोड़ों के अंदर इन्फ्लामेशन को कम करना होता है, जिससे उनके जोड़ों का दर्द कम हो, इसके साथ में उनकी मोबिलिटी इंप्रूव हो, जो बीमारी है उसका प्रोग्रेशन स्लो डाउन हो। तो इसके लिए वो कई प्रकार की allopathic medicine लिखते हैं और इस डर से कि इन दवाइयों के कोई साइड इफेक्ट तो नहीं होंगे, मरीज स्वतः ही इन दवाइयों का सेवन करना कई बार बंद कर देते हैं। तो क्या हकीकत में इनके कोई साइड इफेक्ट हैं? इनके बारे में आज हम इस वीडियो के अंदर चर्चा करेंगे। इन दवाइयों को आपको कब तक लेना चाहिए, इन दवाइयों से क्या साइड इफेक्ट हो सकते हैं, साइड इफेक्ट से बचना है तो कब तक सेवन करें, किन डोजेस के अंदर सेवन करें, और यदि इनके कोई और दूसरे ऑल्टरनेट हैं जिनसे दवाइयों की मात्रा को कम किया जा सकता है या इन्हें लेने से बचा जा सकता है, इन सभी एस्पेक्ट पे इस वीडियो के अंदर हम चर्चा करेंगे। नमस्कार, मैं हूं डॉक्टर संजीव अग्रवाल और जैसा आप जानते हैं कि हर फ्राइडे को हम गठिया या arthritis रिलेटेड वीडियोस आपके लिए लेकर आते हैं। तो यदि आपने इस चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया हो तो इसे सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन प्रेस करें, जिससे समय पर आपको सारे नोटिफिकेशंस मिलते रहें। rheumatoid arthritis या जो गठिया है, ये एक लंबे समय तक चलने वाला autoimmune डिसऑर्डर है। इसके अंदर हमारे शरीर का इम्यून सिस्टम गलती से हमारे ही जोड़ों के ऊपर अटैक करता है, जिससे जोड़ों के अंदर सूजन आती है, दर्द होता है और जोड़ों को नुकसान होता है। हमारा इम्यून सिस्टम जब हमारे जोड़ों के ऊपर अटैक करता है तो एक बड़ी मात्रा में टिश्यू डैमेज होने के कारण वहां से प्रोस्टाग्लैंडिन्स, ये केमिकल है जो रिलीज होते हैं। ये केमिकल सूजन को बढ़ाते हैं, साथ में दर्द को बढ़ाते हैं, उसके सिग्नल्स को बढ़ाते हैं। तो जब आप डॉक्टर्स के पास में इन शिकायतों को लेकर के जाते हैं कि आपके जोड़ के अंदर दर्द और सूजन आ रहा है, तो इस प्रकार की इंफ्लामेटरी autoimmune disease के अंदर आपके डॉक्टर्स अक्सर दो प्रकार की दवाइयां लिखते हैं। पहला है जो है DMARDs, disease modifying anti rheumatic drugs, जिन्हें आप कई नामों से जानते हैं, जिसकी चर्चा हम आगे करेंगे। ये आपके इम्यून सिस्टम पर काम करते हैं और प्रोस्टाग्लैंडिन्स के फॉर्मेशन को लिमिट करते हैं। दूसरा, आपको डॉक्टर्स एनएसएआईडी देते हैं, जिन्हें non steroidal anti inflammatory drugs कहते हैं। ये दरअसल दर्द निवारक दवाइयां हैं। ये भी उस लोकल साइट पर, जॉइंट पर एक्ट करके या उस टिश्यू पर एक्ट करके आपके बॉडी के अंदर प्रोस्टाग्लैंडिन के फॉर्मेशन को लिमिट करते हैं, जिससे आपके दर्द और सूजन के अंदर राहत आती है।
तो आखिर ये एनएसएआईडी क्या है? दरअसल ये पेन रिलीवर है। सपोज करिए आपको हेडेक हो रहा है और हेडेक का कारण है आपके पड़ोस में किसी नेबर ने लाउड म्यूजिक बजा दिया है। उस म्यूजिक के शोर से आपको सिर दर्द हो रहा है और ऐसे में यदि आप अपने कानों में ईयर प्लग लगा लेते हैं तो आपको म्यूजिक कम सुनाई देगा। ऐसे में आपके पड़ोसी जो हैं वो है प्रोस्टाग्लैंडिन्स, और जब आप ईयर प्लग लगाते हैं आपके कानों में म्यूजिक कम पड़ता है, आपको हेडेक ऑटोमेटिक कम होने लगता है। तो इसी प्रकार के ईयर प्लग का काम करते हैं एनएसएआईडी, जो डॉक्टर्स आपको लिखते हैं, जैसे आइबुप्रोफेन, नेप्रोक्सेन या फिर सेलेकॉक्सिब। इस प्रकार की दर्द निवारक दवाइयां या सूजन कम करने वाली दवाइयां आपको डॉक्टर्स लिखते हैं, जो उन केमिकल्स के ऊपर काम करती हैं और आपको रिलीफ देती हैं। पर जो बेसिक प्रॉब्लम है उसको ये घटाती नहीं है, पर उसके बगैर आपको रिलीफ दे देती हैं, जैसे ईयर प्लग आपको रिलीफ दे रहे हैं। अब इन दर्द निवारक गोलियों के ज्यादा इस्तेमाल से दरअसल होता क्या है, ये दर्द निवारक गोलियां कॉक्स इनहिबिटर इनके ऊपर काम करती हैं और ये जो कॉक्स एंजाइम्स हैं ये जिम्मेदार होते हैं प्रोस्टाग्लैंडिन्स के फॉर्मेशन के लिए। और ये प्रोस्टाग्लैंडिन हमारे शरीर के अंदर सूजन और दर्द के सिग्नल के लिए ही जिम्मेदार नहीं है, ये हमारे पेट की जो गैस्ट्रिक लाइनिंग है उसको मेंटेन करने के लिए भी जिम्मेदार है, साथ में किडनी फंक्शंस को नॉर्मल रखने के लिए भी जिम्मेदार है। तो अगर हम इन दवाइयों का बड़ी मात्रा में सेवन करेंगे तो ये कॉक्स एंजाइम को बनने से रोकेंगी, जो प्रोस्टाग्लैंडिन के फॉर्मेशन को जरूरत से ज्यादा रोक देगा। ऐसी स्थिति में दर्द और सूजन में तो कमी आएगी, पर आपके पेट की लाइनिंग और किडनी के फंक्शंस के ऊपर असर पड़ेगा, जिससे आपको कब्ज की समस्या, एसिडिटी की समस्या, गैस की समस्या या फिर अल्सर की प्रॉब्लम, किडनी के डैमेज होने का रिस्क, ये सभी चीजें बढ़ जाती हैं। तो इनका इस्तेमाल मॉडरेशन में करना चाहिए और अक्सर डॉक्टर्स भी आपको ये दवाइयां मॉडरेशन में देते हैं, पर इसके साथ में दूसरी दवाइयां देते हैं, या आप अगर अपने लाइफस्टाइल और डाइटरी प्लान के अंदर चेंजेस करते हैं, जैसा अक्सर हम inflammatory arthritis remission dietary protocol के अंदर आपको सिखाते हैं, तो इन दवाइयों के सेवन को लिमिट किया जा सकता है, जिससे आप अपने पेट को या फिर अपने किडनी को सुरक्षित रखते हुए आगे बढ़ सकते हैं। दरअसल जब आप डॉक्टर के पास जाते हैं दर्द की समस्या के साथ में, तो वो अपने आपको कई प्रकार की दवाइयां लिखते हैं, जैसे दर्द में अगर इमीडिएट राहत चाहिए तो दर्द निवारक गोली, उसके बाद में जो दूसरा ग्रुप आता है वो आता है कई बार स्टीरॉइड्स का। वो इसलिए लिखा जाता है क्योंकि उसका असर दो या तीन दिन के अंदर शुरू हो जाता है, तो आपको दो तीन दिन के अंदर उससे अच्छा रिलैक्स मिलने लगता है। दर्द निवारक गोली से आधा घंटे में असर शुरू हो जाता है, पर जो डीमार्ड्स हैं उनका असर आने में चार हफ्ता लगता है। तो यदि आप लंबे समय तक कुछ दवाइयों का सेवन कर रहे हैं और आपको रिलीफ नहीं आ रहा तो आप सारी दवाइयां बंद करके बैठ जाएंगे। ऐसे में डॉक्टर जो डीमार्ड्स हैं, जो आपकी बेसिक इलनेस के ऊपर काम करते हैं, उसके साथ में दर्द निवारक गोली कुछ समय के लिए देते हैं, कभी-कभी steroid as a bridge therapy देते हैं और बाद में इस स्टीरॉइड और इस दर्द निवारक गोली को विड्रॉ कर लिया जाता है जब एक महीने में असर करने वाली गोली का इम्पैक्ट बराबर आ जाता है। पर मरीज इस बात को समझ नहीं पाते और ऐसी स्थिति में वो पूरे ट्रीटमेंट में गड़बड़ करते हैं और दर्द निवारक गोली या स्टीरॉइड पर अपनी डिपेंडेंसी बढ़ा लेते हैं। ऐसे में तकलीफों का बढ़ना लाजमी हो जाता है, जिसकी चर्चा हम आगे करेंगे। अब इन सूजन घटाने वाली दवाइयों के बाद में दूसरी दवाई दी जाती है दर्द निवारक गोली। ये खास तौर से आपके दर्द में कमी लाती है, सूजन में उतनी कमी नहीं लाती, जैसे एसिटोमिनोफेन या फिर अन्य दूसरी दवाइयां। इनका पर्पस होता है आपका दर्द कम करना। इसकी आपको लंबे समय में आदत पड़ सकती है, इसकी धीरे-धीरे पोटेंसी भी कम होती जाती है तो डोजेस बढ़ते चले जाते हैं। ये आपके पेट में डिस्टर्बेंसेस पैदा कर सकती है, आपके लिवर में समस्या पैदा कर सकती है, इसलिए इनका इस्तेमाल भी लिमिटेशन के अंदर किया जाना चाहिए। दरअसल रूमेटॉइड के अंदर आपके इलाज का जो एम होता है वो है आपके symptoms के अंदर कमी लाना, आपकी बीमारी को बढ़ने से रोकना और आपको रिलीफ देना। तो इन दवाइयों का सेवन आप संभाल करके करें और इनके जो डोजेज हैं उनको कंट्रोल करने के लिए यदि आप lifestyle और डाइटरी प्रोटोकॉल का सहारा लेते हैं तो आपको काफी अच्छे रिजल्ट मिलते हैं और आप इनकी मात्रा में काफी कमी ला सकते हैं। अब तीसरा और सबसे इंपॉर्टेंट ग्रुप जो मेडिसिन्स का है, जो इन्फ्लामेटरी arthritis या रूमेटॉइड में यूज होता है, वो है DMARDs, disease modifying anti rheumatic drugs. और अक्सर आपने इन दवाइयों का सेवन भी किया होगा, जैसे मीथोट्रेक्सेट या सल्फासेलाजिन, लेफ्लुनामाइड या HCQS, जिसका कोविड काल के अंदर भी आपने नाम सुना था इसकी एंटीवायरल प्रॉपर्टीज के कारण।
ये सभी दवाइयाँ दरअसल आपके इम्यून सिस्टम पर काम करती हैं, उसको कूल डाउन करती हैं और इनडायरेक्टली आपके इन्फ्लामेशन को सूजन में कमी लाती हैं, परंतु ये आपके इम्यून सिस्टम पर बहुत स्लो काम करेंगी और आपको रिलीफ आने में एक लंबा समय लगेगा, लगभग तीन हफ्ते या डेढ़ महीने तक। इसके कारण कई बार ये देखा जाता है मरीज इनका सेवन करना बंद कर देते हैं, उनको लगता है कि असर इनका नहीं आ रहा। इसीलिए अक्सर जैसा मैंने आपको पहले भी बताया, डॉक्टर्स इन दवाइयों को आपको बाकी की दवाइयों के साथ, जैसे दर्द और सूजन को कम करने वाली दवाई या फिर स्टीरॉइड्स के साथ में देते हैं। यहाँ पर स्टीरॉइड को ब्रश थेरेपी के रूप में यूज किया जाता है, मतलब जहाँ पर डी मार्ट्स का असर आने में एक महीना लगेगा, दर्द निवारक गोली का असर आने में आधा घंटा लगता है या सूजन कम करने वाली गोली का पूरा असर दिखाने में एक या दो या कुछ दिन लगते हैं, वहीं पर स्टीरॉइड्स दो या तीन दिन में अच्छे रिजल्ट्स देने लगते हैं। तो एज ए ब्रिज थेरेपी शुरू किया जाता है और एक लिमिटेड पीरियड के अंदर जब इन डी मार्ट्स का असर आपके शरीर पर दिखने लगता है तो स्टीरॉइड और दर्द निवारक गोलियों को विड्रॉ कर लिया जाता है। तो यदि इनका इस्तेमाल सिस्टमेटिक तरीके से मॉडरेशन में किया जाए तो आपके बॉडी के अंदर साइड इफेक्ट या कॉम्प्लिकेशंस इसके नहीं आते। पर डी मार्ट्स को लॉन्ग रन में यूज करने के लिए डिजाइन किया गया है। ये कई महीनों से कई साल तक इन्हें दिया जाता है। ये दरअसल आपके शरीर में जो इम्यून सिस्टम है उसके कुछ एक सेल्स जो जिम्मेदार हैं इन्फ्लामेशन के लिए, उनके प्रोडक्शन पर भी असर डालती हैं। इसके कारण आपके इम्यूनिटीज के भी लॉन्ग रन में कुछ इश्यूज देखने में आ सकते हैं, जैसे वायरल इन्फेक्शन वगैरह का बार-बार हो जाना या किसी और प्रकार के बैक्टीरियल इन्फेक्शंस का हो जाना। तो यदि आप अपने लाइफ स्टाइल चेंजेस और अपने डाइटरी प्रोटोकॉल को ठीक से हैंडल करते हैं तो इनके यूज में, इनकी क्वांटिटीज के अंदर कमी लाई जा सकती है। ये आपके ब्लड के प्रोडक्शन को भी हैम्पर कर सकते हैं, आपके लिवर पर या किडनी पर इनके साइड इफेक्ट हो सकते हैं, एच सी क्यू एस का असर आपके विजन के ऊपर आ सकता है। तो ऐसी स्थिति में इनका लिमिटेड इस्तेमाल जो आप डाइटरी प्रोटोकॉल के साथ में कर सकते हैं और इन साइड इफेक्ट्स को भी रोकने के लिए डॉक्टर्स कई बार आपको कुछ सप्लीमेंट्स देते हैं जो न्यूट्रिशनल भी हो सकते हैं, जैसे फॉलिक एसिड या कुछ अन्य प्रकार के विटामिन्स। परंतु अगर आप प्रॉपर लाइफ स्टाइल चेंजेस और डाइटरी प्रोटोकॉल जो हम इन्फ्लामेटरी arthritis रेमिजन डाइट के अंदर आपको सिखाते हैं उसका पालन करते हैं तो इनके इस्तेमाल को काफी घटाया जा सकता है और लॉन्ग रन में इनको यूज किया जा सकता है, बेस्ट रिजल्ट्स डिलीवर किए जा सकते हैं। अब जो अगला ग्रुप ऑफ ड्रग है वो उस समय इस्तेमाल किया जाता है जब आपके ट्रेडिशनल डीमार्ट्स इफेक्टिव नहीं रह जाते। ऐसी कंडीशन में अक्सर अब आपको डॉक्टर्स बायोलॉजिक्स इंजेक्शन लेने की सलाह देते हैं, जैसे एडालिम्यूमैब या फिर इन्फ्लेक्सीमैब, इस प्रकार के इंजेक्टेबल्स बायोलॉजिक्स दिए जाते हैं। ये बायोलॉजिक्स भी आपका जो इम्यून सिस्टम का स्पेसिफिक पार्ट है उसके ऊपर काम करता है, जो rheumatoid arthritis के अंदर इन्फ्लामेशन और पेन के लिए जिम्मेदार है। परंतु इसका भी लगातार लंबे समय तक इस्तेमाल करना कई साइड इफेक्ट्स और कॉम्प्लिकेशन को पैदा कर सकता है। ऐसी स्थिति में यदि आप बेसिकली डरे नहीं इनके इस्तेमाल से भी, अगर इनका आप लिमिटेड इस्तेमाल करते हैं तो आपको काफी लाभ होगा, परंतु लॉन्ग रन में इनके साइड इफेक्ट होते हैं और कई बड़े साइड इफेक्ट भी हो सकते हैं। पर यदि आप रूमेटॉइड या किसी भी प्रकार की इंफ्लामेटरी arthritis में डाइटरी प्रोटोकॉल को अच्छे से फॉलो करते हैं, अपनी लाइफ स्टाइल को अच्छा रखते हैं, एक्सरसाइजेज और योगा अच्छे से करते हैं, तो आपको बेसिक मेडिसिन के आगे जाने की जरूरत ही नहीं पड़ती। अब इन सभी कैटेगरीज के बाद में एक और कैटेगरी आती है जिसका इस्तेमाल अक्सर डॉक्टर्स करते हैं और वो है जेनस काइनेज इनिबिटर, जिनको जैग इनिबिटर भी कहते हैं। और इसके अंदर आपने अक्सर देखा होगा टोफिसिनिटिब या बेरिसिनिटिब या डेल्गोसिटिनिब, ये मॉलिक्यूल्स यूज किए जाते हैं। और जैसा आपको मालूम है कि हर ताले की एक चाबी होती है, उसी तरह से हमारे शरीर के अंदर विभिन्न प्रक्रियाओं को सुचारू रखने के लिए एक स्पेसिफिक एंजाइम होता है। यहाँ पर जो इन्फ्लामेशन होता है रूमेटॉइड में, उसमें साइटोकिन्स का बहुत इंपॉर्टेंट रोल है और साइटोकिन्स के बनने में एक स्पेसिफिक पाथवे होता है। उस पाथवे में जो एंजाइम होते हैं उसके ऊपर ये एक्ट करते हैं। तो ये स्पेसिफिक दवाइयां उस पर एक्ट करके इन इन्फ्लामेटरी साइटोकिन्स के बनने में कमी लाती हैं, जिससे आपके शरीर के अंदर सूजन घटती है। परंतु इन दवाइयों के भी लंबे समय तक लेने के अपने साइड इफेक्ट होते हैं और इन्हें भी लाइफ स्टाइल चेंजेस और डाइटरी प्रोटोकॉल के अच्छे इस्तेमाल से इस्तेमाल को रोका जा सकता है, कमी लाई जा सकती है इनकी क्वांटिटी और इनके पीरियड दोनों में ही। अब आखिरी में एक बहुत ही इंपॉर्टेंट कैटेगरी के बारे में मैं जिक्र करना चाहूंगा और वो है स्टीरॉइड्स। स्टीरॉइड्स के बारे में आपने तरह तरह की बातें सुनी होंगी, पर दरअसल ये लाइफ सेविंग ड्रग है। दरअसल हमारे बॉडी में एक ग्लैंड पाई जाती है, एड्रिनल ग्लैंड, उसके द्वारा जो हार्मोन्स बनते हैं उनके ये सिंथेटिक वर्जन्स हैं, जिनको प्रेडनिसोलोन, मिथाइल प्रेडनिसोलोन वगैरह नाम से आप जानते हैं। और इनका इस्तेमाल जो सीवियर इन्फ्लामेशन है जोड़ों के अंदर या दर्द है, स्टिफनेस है, इनको खत्म करने के लिए इस्तेमाल किया जाता है और काफी कॉमनली डॉक्टर्स लिखते हैं, पर इनको लॉन्ग रन में यूज करने के आपके बॉडी के ऊपर भी असर आते हैं, खासतौर से कॉर्टिसोल। ये इस कैटेगरी में आते हैं और इनके इस्तेमाल लंबे समय तक करने से जो साइड इफेक्ट्स आते हैं उससे डर के कई बार मरीज इनका इस्तेमाल करने से बचते हैं। पर कई मरीज इतने बिंदास होते हैं, वो दो ही दवाइयां पूरे डॉक्टर के प्रिस्क्रिप्शन में पकड़ते हैं, बाकी सब छोड़ देते हैं। वो दो दवाइयां कौन सी हैं? एक दर्द की गोली, दूसरा स्टीरॉइड। तो जब भी उनको दर्द होता है, एक दर्द की गोली और एक स्टीरॉइड, इसका सहारा लेते हैं और होते होते जब उनके जोड़ पूरी तरह खत्म हो जाते हैं, तब जब असहनीय पीड़ा होती है तो डॉक्टर एक ही लाइन यूज करते हैं, भाई अब आपकी कार्टिलेज खत्म हो गई, जोड़ बदली करा लो। तो इस तरह की गलती आप भूल करके भी नहीं करें, आप इसका प्रॉपर प्रोटोकॉल जो है उसे फॉलो करें। तो दरअसल डॉक्टर्स करते क्या हैं, आपको डीमार्ट्स लिखते हैं। डीमार्ट्स का असर एक महीने में आने वाला है, इसलिए दर्द की गोली देते हैं जिससे आपको आधे एक घंटे में असर दिखना शुरू हो जाए। फिर साथ में कुछ स्टीरॉइड देते हैं। ये स्टीरॉइड आपको ब्रिज थेरेपी के रूप में एक पीरियड के लिए दिया जाता है। तो ये एक आध महीने के अंदर बंद कर दिए जाते हैं जिससे इनके साइड इफेक्ट ना आए, दर्द निवारक गोलियों के साइड इफेक्ट ना आए। तो कई बार पेशेंट अपनी ही, अब मैं उसको स्मार्टनेस बोलूं ना समझी बोलूं, उसके चलते हुए वो डीमार्ट्स बंद कर देता है और दर्द निवारक गोली और स्टीरॉइड का सेल्फ खुद ही खाना शुरू कर देता है, सेल्फ ट्रीटमेंट चालू कर देता है। ऐसी स्थिति में मरीजों को ज्यादा नुकसान होते हैं। तो बेसिकली आपको गाइडेड वे में जाना चाहिए और इन दवाइयों का सेवन अगर फ्यूचर में आपको कम से कम करना है तो आपने गाड़ी चलाते समय एक चीज देखा होगा, जब आप गाड़ी को स्टार्ट करते हैं तो फर्स्ट गियर में लेते हैं। फर्स्ट गियर का मतलब क्या है, यहाँ आपने डीमार्ट्स के साथ में दर्द निवारक गोली ली और स्टीरॉइड लिया। फिर जैसे ही आप सेकंड गियर में गए तो आपने स्टीरॉइड्स को विड्रॉ कर लिया या दर्द निवारक गोली को विड्रॉ कर लिया। फिर थर्ड गियर में गए तो आपने वापस से एक दवाई इन दोनों में से विड्रॉ कर ली। अब जब गाड़ी आपकी थर्ड और फोर्थ गियर में स्मूथ चलेगी तो कम से कम दवाई, मतलब कम से कम पेट्रोल लगता है गाड़ी के अंदर और स्पीड जबरदस्त होती है। तो वही स्थिति होती है, आपकी गाड़ी फर्स्ट क्लास जीवन की चलती है डीमार्ट्स की कम क्वांटिटी के साथ में, अगर आप सिस्टमेटिक रूप से अपने दवाइयों का फॉलोअप करते हैं तो। पर इसके साथ में यदि आप अपने लाइफ स्टाइल चेंजेस और डाइटरी प्रोटोकॉल, जैसा अक्सर हम inflammatory arthritis remission dietary protocol में बताते हैं, उसे फॉलो करते हैं तो इन सभी दवाइयों का इस्तेमाल बहुत ही लिमिटेड हो जाता है या नियरली क्लोज हो जाता है। और आप कुछ herbal supplement, lifestyle changes, exercise, yoga, और डाइटरी प्रोटोकॉल पर ही अपने दर्द, सूजन इनको नियंत्रित रख पाते हैं और नियर नॉर्मल लाइफ जी पाते हैं। तो यदि आपको भी किसी प्रकार की इंफ्लामेटरी arthritis है तो सामने दिए गए नंबर पर संपर्क करें, मैं, मेरी टीम आपकी मदद करेगी। Thank you very much.